हेलो एवरिवान वेलकम तो यूर फेवरेट चैनल मिन्टॉक क्लास त्री जहां पे हम बहुत सारे पिक्चर्स के साथ और हिंदी एन इंग्लिश वर्ड मीनिंग के साथ हमारे चैप्टर्स को समझते हैं तो हम पढ़ रहे थे आपके NCERT क्लास थर्ड इंग्लिश मैरी गोल्ड के यूनिट नमबर 9 का पोयम डोंट टेल और आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर के वर्कबुक के क्वेश्चन को सॉल्फ करेंगे फ्रम अर्यहंत पब्लिकेशन्स वर्कबुक इस चैप्टर को मै जैसे unseen passages आते हैं उन पे बेस्ट कुछ questions होते हैं उन questions के answers हम कैसे find out करते हैं This beautiful poem is written by Irene Yates So let us read our सबसे पहले question number 1 text-based question Read the following lines from the poem and answer the questions that follows So I patiently wait till I am all grown up and I will show them all one day यह poem एक छोटे से बच्चे के बारे में है जो यह सोचता है कि उसके grown-ups जो है उसके आसपास की grown-ups elder people वो उसे बहुत सारी चीज़े करने को मना करते हैं Let us read our question number 1 सबसे पहले who is I in the above lines कौन है जो I के बारे में बताया गया है इन चार lines के उपर तो जब हमें I के बारे में पूछ रहे हैं तो हमें यह देखना होता है सबसे पहले कि वो related word जो है वो हमारे lines में कहा है तो हमारा सबसे पहला sentence So I patiently wait यहाँ पे यह I कौन है? बच्चा है, the small child, the young child थर्द स्टारेट के बच्चे हैं इसलिए answer छोटे में ही लिख सकते हैं in 2-3 words So I here in the above lines is the child Next is What is I patiently waiting for? What मतलब क्या? यह जो I है यानि कि बच्चा धहरी पूर्वक patiently waiting for वेट कर रहा है किसके लिए? तो वो भी हमारे second line में दिया है patiently wait till I am all grown up जब तक की बच्चा grown up नहीं हो जाता तब तक के लिए तो हम answer लिखेंगे हमारे question से ही I is अब क्यूंकि question में I को ऐसे inverted commas में दिखाया गया है इसलिए हम भी answer लिखने time वैसे ही लिखेंगे I is patiently waiting for growing up बड़े होने के लिए पढता है next question who does them refer to refer मतलब किस के बारे में बताया गया है in the above lines तो जो last के दो lines है and I will show them all और मैं उन सब को दिखा दूंगा one day, एक दिन तो यहाँ पे यह जो them है यह कौन है? them मतलब की grown up elder people so we will write from the question them refers to the grown up in the poem last question find the opposite of child from the above lines हमें child शब्द का opposite ढूना है child मतलब छोटा बच्चा इसका opposite क्या होगा? बड़े लोग और बड़े लोग को English में grown up बोलते हैं so our answer is grown up let us see our next question that is true or false जो सही है उसे हम T for true लिखेंगे और जो गलत है उसे F for false लिखेंगे number one is the child is not allowed to do two things ये जो छोटा बच्चा है he is not allowed उसे इजाज़त नहीं है to do two things सिर्फ दो काम करने के लिए उसे मना करके रखा है क्या ऐसा है? नहीं, बिलकुल भी नहीं उसे सारे काम करने को मना करके रखे है जो बड़े लोगों को लगता है सिर्फ बड़ों का ही काम है छोटों का काम नहीं है number two the child is given the reason the बच्चे को ये कारण बताया जा रहा है that कि वो he is not big enough कि वो अभी उतना बड़ा नहीं हुआ है हाँ, ये सच है तभी तो उसे मना क्या जा रहा है so T for true third is the child thinks he is a ghost G-H-O-S-T ghost मतलब भूत बच्चा सोचता है कि वो एक भूत है no this is false बच्चा सोचता है कि वो एक giant है अंदर से बहुत ही विशाल है अंदर से ये हम हमारे poem में ही पढ़ चुके हैं so the statement is F for false next one is nobody knows that the child is a giant inside कि जो बच्चा है वो दिखने में भले ही छोटा है लेकिन अंदर से वो बहुत ही बड़ा है यानि कि उसके इरादे बहुत ही बड़े हैं और वो अपने आपको बहुत बड़ा महसूस करता है so yes this is true and last one is the child waits बच्चा जो है वो वो वेट करता है is a grown-up जब तक की तिल वो बड़ा नहीं हो जाता grown-up नहीं हो जाता so yes this is also true आगे बढ़ते हैं हमारे question number 3 की तरफ we have to match the column to complete the sentences एक पूरे sentence के दो पार्ट होते हैं एक पार्ट आधा पार्ट इधर है कॉलम A में और दूसरा आधा पार्ट इधर है कॉलम B में तो हमें उन्हीं पार्ट को जॉइन करना है so number 1 is the child जो बच्चा था बच्चे को बहुत सारी चीज़े करने की मना ही थी उसे नहीं करने दिया जाता था तो कौन सा सही रहेगा he was a giant the child he was a giant child के बाद he नहीं लग सकता तो ये वाला नहीं होगा the child to be an adult child के बाद to be an adult ये भी सुनने में कैसा अजीब सा लग रहा है ये भी नहीं होगा the child shows others that he could do things if he was given a chance बच्चा मन में सोचता है कि अगर उसे chance मिला तो वो बाक्यों को दिखा देगा वो तो वैसे दूसरों को नहीं दिखा पाया क्योंकि उसे chance तो नहीं मिला तो ये वाला भी sentence में नहीं बनेगा ठीक से then the child he was small फिर से child के बाद he हम नहीं लगा सकते उसके बाद last वाला देखिए the child was not permitted to do a lot of things was not permitted उसे बिलकुल भी permission नहीं थी to do करने की a lot of things बहुत सारी चीज़े तो first वाले के साथ ये ही वाला अच्छे से match कर रहा है next is they said that they मतलब grown-ups ये कहते थे की वो अभी छोटा है that he was small that के बाद he अच्छे से बैठ जाता है third is he waited बच्चा जो है child वो इंतजार करने लगा किसका इंतजार बड़े होने का इंतजार to be an adult he waited to be an adult fourth is he wanted to जो बच्चा था वो चाहता था क्या चाहता था दूसरों को दिखाना चाहता था he wanted to show others that he could do things if he was given a chance और last वाला he thought that उसने बच्चे ने ये सोचा thought मतलब सोचा कि he was a giant inside कि वो अंदर से बहुत ही विशाल है अपने इरादो में तो इस तरीके से हम match the following करते हैं आगे हम पढ़ेंगे और करेंगे short answer type questions जिसके answer one or two words के ही होते हैं number one why was the child not allowed to do a lot of things क्यों चोटा सा बच्चा एलाओ नहीं था करने की उसे इजाजत नहीं थी बहुत सारी चीजे क्योंकि वो बहुत चोटा था because he was very small let us read our next question number two what does nobody know about the child what मतलब क्या does nobody की कोई भी ऐसी कौन सी चीज है जो कोई भी नहीं जानता क्या कोई नहीं जानता about the child इस बच्चे के बारे में that he was a giant inside giant की spelling है G-I-A-N-T giant, giant inside number three what would the child do क्या ये बच्चा करता if he was given a chance अगर उसे एक मौका दिया होता तो तो हम हमरा answer question से ही लिखेंगे he would, he would show his elders what all he could do कि वो क्या क्या कर सकता है आगे हम पढ़ेंगे grammar से related questions in language based questions number one, write the opposites of the following word हमें उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखने हैं तो सबसे पहला है I-N-In, side मतलब अंदर की तरफ इसका उल्टा क्या होता है अंदर का बाहर out होता है O-U-T, out S-I-D-E, side The next is S-H-O-W, show मतलब दिखाना दिखाने का उल्टा क्या होता है? चिपाना जिससे हम एंग्लिश में बोलते हैं H-I-D-E, hide Next one is S-O-M-E, sum Sum मतलब थोड़ा इसका उल्टा होगा बहुत सारा यानि की M-A-N-Y, many Next is B-I-G, big Big का उल्टा होता है S-M-A-L-L, small Next is Nobody यानि की कोई भी नहीं और इसका उल्टा क्या होगा? हर इंसान, सब ही सब ही को हम बोलते हैं E-V-E-R-Y, B-O-D-Y Everybody Next question में हमें rhyming words लेकना है Two words, we have to write two words in the boxes that rhyme with the one mentioned in it Box में जो word लिखा है उसका rhyming word लिखना है जैसे T-H-I-N-G, think Think का एक rhyming word S-I-K-Word जिसके last में एक तो G होगा और जो सुनने में एक जैसा होगा तो think का rhyming word एक होगा S-I-N-G, sing And next is K-I-N-G, king Next is chance तो last में हमें C-E चाहिए इसी के जैसा सुनने वाला rhyming शब्द D-A-N-C-E, dance उसके बाद एक और rhyming word हो सकता है G-L-A-N-C-E, glance मतलब एक नजर में जैसे आप exam के पहले 3-4 chapter कैसे एक नजर में देख लेते हो Just before the exam So that is called Having a glance at your syllabus तो यह भी last में क्योंकि N-C ही है तो इसलिए यह chance का rhyming word है Dance, chance and glance और last वाला जो word है That is the giant यह एक new word था अपके textbook में इसका जो rhyming word है That also sometimes may be new word for you तो एक बहुत ही common word है C-L-I-E-N-T Client क्योंकि इसमें last में N-T-N-T है इसलिए यह rhyming word है सुनने में भी एक जैसे लगते है Client का मतलब होता है कोई एक इंसान जो कोई service लेने के लिए या फिर किसी सामान को खरीदने के लिए पैसे पे करते है या फिर अगर कोई वकील के पास जाता है Lawyer के पास जाता है कोई suggestion ने ले So that person is called a client यह giant का rhyming word है एक और new word है That is also rhyming word R-I-A-N-T And I'm sure this is also our new word only for you Let us see our last question We have our question number 3 Write about two things Aisी दो चीजों के बारे में लिखो That your parents जो आपके मम्मी पापा Can do But you can't So the first sentence हमें parents से start करना है My parents can ride a car But I can not उसके बाद My parents can use a gas stove But I can't यानि कि I can not मैं नहीं कर सकता क्योंकि उसमें fire होता है काफी डेंजर भरा काम होता है So this was the last question of this workbook solution इसी तरीके के डीटेल एक्स्पैनेशन के साथ हम Unit 9 का chapter पढ़ेंगे lesson पढ़ेंगे That is He is my brother एक बहुत ही खुबसूरत सी कहानी along with lots of pictures Hindi and English word meaning So let's meet very soon Till then thank you very much Bye Bye